Bhopal में बनने वाला श्री राम संग्रहालय पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बने: मुख्यमंत्री श्री चौहान। विद्यार्थियों को रामचरितमानस की शिक्षाओं से अवगत कराना सराहनीय। मानस भवन में हुई तुलसी मानस प्रतिष्ठान की प्रबंधकारिणी की बैठक। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने पीपल, नीम और करंज के पौधे रोपे। शारीरिक बौद्धिक व्यायाम के साथ अनुशासन का संस्कार भी सिखाते हैं खेल: केंद्रीय मंत्री श्री तोमर। चौवालीसवें चेस ओलंपियाड मशाल पहुंची ग्वालियर। अतिवृष्टि से प्रभावितों के लिए करें पर्याप्त बंदोबस्त: कृषि मंत्री श्री पटेल। हरदा में जलभराव से प्रभावित निचली बस्तियों का किया अवलोकन। कृषि मंत्री श्री पटेल ने दुलारा बालक मोक्ष को सूचना मिलते ही मोक्ष के उपचार का कराया प्रबंध। स्पाइस जेट फ्लाइट की पाकिस्तान में इमरजेंसी लैंडिंग, दिल्ली से दुबई जा रहा था विमान। दिल्ली से दुबई जाने वाली स्पाइस जेट की एसजी इलेवन फ्लाइट में तकनीकी खराबी आने के बाद पाकिस्तान के कराची में इमरजेंसी लैंडिंग की गई। विमान में सवार सभी यात्री सुरक्षित हैं। तीस नाटो सहयोगियों ने स्वीडन और फिनलैंड के लिए एक्सेशन प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए। रूस के साथ अब चीन की भी होगी घेराबंदी। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के तीस सदस्य देशों ने स्वीडन और फिनलैंड के लिए एक्सेशन प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। श्रीलंका में नहीं सुधरे हालात, पीएम विक्रमसिंघे ने बताई आगे की योजना। दो हज़ार बाईस में भारत ने श्रीलंका के लोगों को अभूतपूर्व आर्थिक, वित्तीय और मानवीय सहायता दी, जो तीन दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक है। उत्तरी वजीरिस्तान में सेना के काफिले से भिड़ा बाइक सवार फिदायीन, हमले में आठ पाक सैनिक घायल। यह फिदायीन हमला सोमवार देर रात उत्तरी वजीरिस्तान में हुआ। हमले का शिकार सेना का काफिला मीरान शाह जा रहा था। पाक इतिहास का सबसे बड़ा नाटक, विदेशी साजिश के दावे पर मरियम नवाज ने इमरान पर बोला हमला। मरियम नवाज ने कहा, दुर्भाग्य से पाकिस्तान की राजनीति एक ऐसे व्यक्ति के हाथ में गई जो झूठा और धोखेबाज है। उसने लोगों को अपनी साजिश में व्यस्त रखा और सत्ता जाने में विदेशी शक्तियों के हाथ होने का दावा किया। ऐसी ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए news digest metromirror dot com.